एक टांग का मैक्सवेल 11 अफगानिस्तान पर भारी। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में आज मैक्सवेल नाम का इंसान नहीं, मैक्सवेल नाम का फरिश्ता खेल रहा था। मैक्सवेल नाम का तूफान आया, मैक्सवेल नाम की आंधी आई और पूरे अफगानिस्तान को चकनाचूर कर कर ले गई। नमस्कार, न्यूज नेशन पर आप देख रहे हैं ओकिनावा प्रेजेंट्स हिंदुस्तान का सपना वर्ल्ड कप अपना इन एसोसिएशन विद प्रिंगल। मैं हूं अखिल गुप्ता, मेरे साथ हैं मोनू चहल और मेरे देख लीजिए रोंगटे खड़े हो रहे हैं क्योंकि एक इस तरह की पारी खेली ग्लेन मैक्सवेल ने जो खुद उन्होंने नहीं सोची थी, ऑस्ट्रेलियन खेमे ने नहीं सोची थी, किसी भी बंदे ने नहीं सोचा था कि आज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो इससे पहले क्रिकेटिंग इतिहास में कभी नहीं हुआ।
हम्म।
मोनू
यार इतिहास बदल दिया इस खिलाड़ी ने, मतलब मैक्सवेल के नाम ने, नाम में ही वेल है, अच्छा तो मैक्सवेल तो यार बोलूं क्या, मतलब आज इस पारी का मैं कहता हूं पूरे इतिहास के आप वर्ल्ड कप भी छोड़ दीजिए, मैं कह रहा हूं पूरे वनडे फॉर्मेट के आप सारे आंकड़े निकाल लीजिए, इससे बेस्ट पारी मुझे लगता है किसी ने खेली होगी।
मैं तो सोच ही नहीं, मैं तो सोच ही नहीं पा रहा हूं मैं बोलूं क्या।
ये तो मतलब हमने सपनों में भी नहीं सोचा किसी ने।
नहीं खेली,
आप ये सोचिए ऑस्ट्रेलिया की पूरी टीम, मतलब आधी टीम पचास रनों के अंदर ऑल आउट हो गई, मतलब पांच आउट हो गए, उसके बाद इस खिलाड़ी ने मतलब पूरी टीम का कंधों पे बोझ रखा है। इन्होंने क्या बैटिंग की आज, दो सौ एक बनाए, डबल सेंचुरी, मतलब दो सौ बनाए इन्होंने चेज करते हुए।
डबल सेंचुरी चेज करते हुए मोनू,
ऐसा इतिहास से पहली बार हुआ वर्ल्ड कप में किसी ने दो सौ बनाए होंगे चेज करते, क्या मतलब वनडे फॉर्मेट में किसी ने दो सौ बड़े मुश्किल बनाए होंगे, लेकिन ये तो यार पारी क्या थी, ये तो पूरा तूफान आया मैक्सवेल का।
ना सिर्फ वर्ल्ड कप में नहीं, आज तक किसी भी खिलाड़ी ने वनडे में कहने को तो बहुत सारे डबल हंड्रेड निकले हैं।
हम्म
सचिन और रोहित शर्मा ने तीन तीन दो तीन सौ दो सौ मारे हैं, Chris Gayle, Martin Guptill, Ishan Kishan, Shubman Gill, लेकिन किसी भी खिलाड़ी ने चेस करते हुए, टारगेट का पीछा करते हुए डबल हंड्रेड नहीं लगाया था।
हम्म हम्म
आज मैक्सवेल ने वो करिश्मा कर कर दिखाया, वो तूफान आज मैक्सवेल का आया वानखेड़े स्टेडियम में और आज बच्चा बच्चा मैक्सवेल को सलाम कर रहा है। क्या पारी आज मैक्सवेल ने खेली है, दिल जीत लिया यार।
हम्म दिल क्या यार, मतलब दिल फेफड़े सब कुछ जीत लिया यार, तब दिल कह रहे हो यार, कमाल। ऐसी पारी, इक्कीस चौके दस छक्के, अखिल क्या पारी है यार, मतलब दो सौ एक सिर्फ एक सौ अट्ठाईस गेंदों पर।
एक
किसने सोचा था सिर्फ उनचास पे पांच आउट होने के बाद कि ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान को हरा देगा, लेकिन आज ऐसा चमत्कार हुआ है। तो कहते हैं चमत्कार है तो नमस्कार है, इस खिलाड़ी को हर कोई आज नमस्कार कर रहा होगा, क्योंकि यार ऐसी पारी मुझे याद आता है, हमने देखा है उस समय तो कपिल देव की आई थी एक सौ पचहत्तर रन की नाइनटीन एटी थ्री वर्ल्ड कप में, लेकिन उसके बाद अगर कोई बेस्ट पारी है तो मैं आज इस पारी को चुनूंगा, क्योंकि विदाउट एनी डाउट ऐसी लंगड़ाते हुए क्रैम्प आए, सब कुछ आया, लेकिन मैक्सवेल का तूफान रोक नहीं पाया यार पूरा अफगानिस्तान, चाहे पेस हो स्पिन हो, स्पिन के अगेंस्ट उन्होंने बहुत लंबे लंबे छक्के मारे हैं।
175 बिल्कुल विदाउट
वानखेड़े के मैदान पर रनों की बारिश हुई है और बारिश कौन लेकर आए? One and only one Maxwell.
Maxwell, the big show. और बिल्कुल विदाउट एनी डाउट जो मोनू ने भी कहा, जो मैंने भी शुरुआत में कहा था कि एक टांग पे खेले, एक टांग पे यार।
बिल्कुल हम्म जी हम्म
आप देखिए क्रैम्प आ रहे थे, हैमस्ट्रिंग हो रही थी, बार बार वो बंदा जमीन पे लेट जा रहा है, फिजियो आ रहा है, आ, लेकिन उसके बाद भी हिम्मत नहीं हारी। एक बार तो एडम जैम्पा ड्रेसिंग रूम से बाहर भी आ गए थे मोनू के, शायद मैक्सवेल को बाहर जाना पड़े, फिर एडम जैम्पा बैटिंग के लिए शायद रिटायर्ड हो, लेकिन खड़े रहे।
हम्म हम्म
बंदे ने कहा कि मैं खड़ा रहूंगा, ऑस्ट्रेलिया को जिताऊंगा और उसके बाद ही ड्रेसिंग रूम में जाके चैन की सांस लूंगा, राहत की सांस लूंगा। और क्या पारी खेली है यार, ये पारी तो मतलब मैं खुद इतने टाइम से क्रिकेट कवर करता आ रहा हूँ, क्रिकेट देखता आ रहा हूँ, जब कवर नहीं करते थे तब देखते थे टीवी पे, लेकिन इतनी शानदार पारी, इतनी बढ़िया पारी, वो भी इतने बड़े मंच पर, वर्ल्ड कप जैसे मंच पर मैंने कभी नहीं देखी।
यही इसी इसीलिए तो हम कहते हैं मैक्सवेल है, मैक्सवेल है भाई। मैक्स जो बड़े प्लेयर हैं तो इसी तरीके का रोल प्ले करते हैं, तब जाकर वो बड़े खिलाड़ी बनते हैं। आज इन्होंने कहीं ना कहीं वो दिखाया है कि इनमें कितना पोटेंशियल है, लेकिन तारीफ बनती वाकई, क्योंकि आप देखिए जब आप क्रैम्प आते हैं, लंगड़ाते हैं, उन्होंने मैदान नहीं छोड़ा, उन्होंने ये नहीं कहा कि उन्होंने साहस नहीं छोड़ा, उनको पता था कि मैं जिता सकता हूं, और उन्हीं के अगर हार और जीत में सिर्फ मैक्सवेल खड़े थे, क्योंकि आपको पता है अफगानिस्तान को सिर्फ एक विकेट चाहिए था मैक्सवेल का, तो जीत जाते वो, लेकिन मैक्सवेल ने यार हम्म हम्म हाँ।
मैदान नहीं छोड़ा, बिल्कुल। मैक्सवेल का। तो आ, आ, आज मुजीबुर रहमान सोच रहे होंगे यार काश अगर मैं वो एक बाईसवें ओवर में कैच पकड़ लेता तो आज अफगानिस्तान के नाम के हम शायद आज अफगानिस्तान की तारीफ कर रहे होते, पूरा क्रिकेटिंग जगत अफगानिस्तान की तारीफ कर रहा होता।
हम्म बिल्कुल।
लेकिन बाईसवें इक्कीसवें ओवर की पांचवी गेंद, मुजीबुर रहमान बड़ा सिंपल सा कैच छोड़ते हैं। तैंतीस के स्कोर पर थे ग्लेन मैक्सवेल, आपको बता दें, और ऑस्ट्रेलिया का स्कोर था 113 पर सात।
हम्म
अगर मैक्सी वहां पर आउट हो जाते तो 113 पर सात नहीं 113 पर आठ होते, और शायद अफगानिस्तान बहुत पहले मैच खत्म कर चुका होता और हमारा लाइव भी बहुत पहले आ जाता।
लाइव भी आ जाता। और इसमें दो चीजें थी, अगर अफगानिस्तान जीत जाता तो टॉप फोर में चला जाता, हो सकता है चला जाता, क्यों? क्योंकि उनका मैच एक और बकता है।
दस अंक हो जाते,
लेकिन दूसरी तरफ अगर ऑस्ट्रेलिया देखिए आज जीता तो क्वालिफायर भी उनके ऊपर लिखाया जाएगा। अब वो क्या है कर चुके हैं, अब तो टॉप की तीन टीमें आ चुकी हैं, इंडिया, साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया।
क्वालिफाई कर चुके हैं, टॉप की तीन टीमें आ चुकी हैं। ऑस्ट्रेलिया
यानी कि जो अफगानिस्तान की जो लड़ाई थी तकरीबन तकरीबन यहां से अब मुश्किल लगता है, क्योंकि अफगानिस्तान को सिर्फ और सिर्फ वो कैच बचा सकता था, लेकिन मुजीबुर रहमान ने कैच नहीं, वो मैच छोड़ दिया, क्योंकि वो मैक्सवेल का कैच था और इंपॉर्टेंट टाइम पे था।
मैच छोड़ दिया
सिर्फ तैंतीस रन बनाए थे उस समय, क्योंकि अगर वो कैच पकड़ लेते तो हो सकता है अफगानिस्तान सेलिब्रेट कर रहा होता, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं अफगानिस्तान की भी तारीफ बनती है।
जी
वो ठीक है आप हारे हैं, मैक्सवेल को आउट नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी अफगानिस्तान ने बहुत अच्छा खेल दिखाया यार। बैटिंग में टू नाइंटी वन बनाई इस विकेट के ऊपर, और उसके बाद फिर गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की, फोर्टी नाइन पे फाइव कर दिए थे, और वहां से लगा था कि अफगानिस्तान आराम से जीत जाएगा, लेकिन किसी ने सोचा नहीं था कि मैक्सवेल का तूफान आना भी बाकी है। और वो जी
मोनू, लेकिन 69 पे 5, 87 पे 6, 91 पे 7, ये एक ऐसी स्टेज थी, आप मैक्सवेल को आउट नहीं कर पा रहे, ठीक है एक बड़ा खिलाड़ी है, आज वो अलग इरादे से आया था।
हम्म जी हम्म हम्म हम्म
कई बार ऐसा होता है कि आप एक बड़े प्लेयर को आउट नहीं कर पाते, लेकिन दूसरे छोर पर क्या था, पैट कमिंस थे, अड़सठ गेंदे, पैट कमिंस की भी तारीफ बनती है।
हम्म जी बिल्कुल,
जितनी तारीफ आज मैक्सवेल की होगी उतनी ही तारीफ मैक्सवेल पैट कमिंस की भी होगी।
वाकई।
और जब तक वर्ल्ड कप के मतलब बात की जाएगी, हिस्ट्री की, वर्ल्ड कप की बात की जाएगी, क्रिकेट मैचेस की बात की जाएगी, इस जोड़ी को हमेशा याद किया जाएगा, क्योंकि 91 फॉर 7 ऑलमोस्ट आप मैच हार चुके हैं। उसके बाद एक 200 प्लस की साझेदारी लगती है पैट कमिंस की, अड़सठ गेंदें। आप उनका स्ट्राइक रेट मत देखिए 17.65, आप देखिए उनका जुनून, उनका जोश, उन्होंने जो कॉम्प्लीमेंट दिया मैक्सवेल के साथ मिलके, अद्भुत, अविस्मरणीय, अकल्पनीय।
इसलिए क्योंकि देखिए एक विकेट से अगर विकेट गिरते रहते तो फिर मैक्सवेल भी कुछ नहीं कर पाते, तो वहां से विकेट रोकना बहुत जरूरी था और वो काम किया पैट कमिंस ने। अड़सठ गेंदें ली, सिर्फ बारह रन बनाए, लेकिन आप ये देखिए बारह रन में बड़ा इंटेंट दिखाया उन्होंने। उन्होंने पता था कि अगर यहां मेरा विकेट गिरा तो फिर लाइन लग जानी है, क्योंकि फिर उसके बाद तो मैक्सवेल भी आउट हो जाएंगे जल्दी।
जैम्पा वो हेज़लवुड थे।
लेकिन बिल्कुल, तो जोश हम्म
शायद हाँ थोड़ा बहुत प्रेशर मैक्सवेल के ऊपर और आ जाता कि अभी तो वो कमिंस को स्ट्राइक भी दे रहे थे, आखिरी की दो तीन गेंदें कमिंस खेल रहे थे क्योंकि अच्छी बैटिंग कर लेते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और इस वर्ल्ड कप में मिड इनिंग शो में भी हमने कहा था कि पैट कमिंस ने इस वर्ल्ड कप में कुछ कैमियो पारी खेली है।
हम्म हम्म
एक बार तो अर्धशतक के करीब भी पहुंचे थे और ये बंदा बैटिंग कर लेता है यार। आईपीएल में भी हमने देखा है, टेस्ट क्रिकेट में देखा है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में देखा है, लेकिन आज ये अड़सठ गेंदों पर बारह रन, कभी अपनी बायोग्राफी लिखने जाएंगे ना पैट कमिंस तो इसका जिक्र जरूर करेंगे, भले ही आने वाले समय में पैट कमिंस हंड्रेड क्यों ना लगा दें टेस्ट क्रिकेट में, वनडे क्रिकेट में, लेकिन ये बारह रन, ये बारह रन वो जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे।
जी। कभी नहीं भूलेंगे। और साथ ही साथ हम मैक्सवेल को बता दें कि मैक्सवेल वो खिलाड़ी है जिन्होंने दूसरी बार सेंचुरी लगाई इस वर्ल्ड कप में। एक वो सेंचुरी जो याद होगी आपको नीदरलैंड के खिलाफ अभी इसी वर्ल्ड कप में 40 गेंदों में सबसे तेज शतक लगाया था और इतिहास रचा था मैक्सवेल ने हंड्रेड बनाकर सिर्फ 40 गेंदों पर सबसे तेज शतक लगाकर।
दो हज़ार हाँ
और आज देखिए दो सौ ही बना दिया है, तो गजब का दो सौ, एक सौ अट्ठाईस गेंदें ली और दो सौ एक रन की पारी खेली। इस पारी में इक्कीस चौके और दस लंबे लंबे छक्के भी लगाए थे।
इक्कीस चौके दस छक्के,
तो ये एक ऐसी नॉक थी जिसने कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया को, अब ये नहीं कह सकते कि आप ऑस्ट्रेलिया इसीलिए पांच बार की चैंपियन है, इसीलिए हमें हमेशा कहते थे कि ऑस्ट्रेलिया उठकर आएगा, उठकर आएगा, लेकिन आज तो देखिए गिरने के बाद उठा है और क्या उठा है यार। मतलब मैक्सवेल नाम का इस खिलाड़ी ने इस पूरी टीम का वो भार पूरा उठाया आज इन्होंने एक उस पर। लेकिन फिर भी तारीफ बनती है क्योंकि एक सौ चौहत्तर रन था इस वर्ल्ड कप में सबसे हाईएस्ट वो क्विंटन डिकॉक का था, लेकिन आज दो सौ एक बनाकर वो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और इस जीत में सबसे बड़े नायक बने ग्लेन मैक्सवेल। तो अखिल, रिकॉर्ड तो बनते रहते हैं, लेकिन अफगानिस्तान इस तरीके से बैकफुट पे आया, क्या कमी लगती है? सिर्फ मैक्सवेल का ही आपको लगता है अच्छा खेले या फिर थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी थोड़ी कमजोर हुई?
नहीं गेंदबाजी भी कमजोर हुई, फील्डिंग काफी कमजोर हुई।
हम्म
91.7 अफगानिस्तान जोश में था, एक एक खिलाड़ी अफगानिस्तान का जोश में था।
हम्म
जो फैंस चीयर करने आए थे, चाहे वो अफगानी हो चाहे वो इंडियन फैंस हो, वो सिर्फ अफगानिस्तान को चीयर कर रहे थे, अफगानिस्तान अफगानिस्तान के नारे लगा रहे थे।
हम्म
लेकिन मैक्सवेल की जब बैटिंग शुरू हुई उन्होंने धागे खोल दिए।
हम्म धागे खोल दिए बिल्कुल। और कहीं ना कहीं ठीक ठीक है मैक्सवेल ने पारी करी, इससे पहले एक और पारी आई थी, वो भी एक बड़े खास प्लेयर है। तो हमारा खास सेगमेंट है, उसका नाम है Okinawa effective player of the match कौन है, एक नजर उस पर भी डालते हैं, क्योंकि देखिए ओकिनावा की जो स्कूटी है ना हर कलर्स में आती है, माइलेज बड़ा अच्छा देती है, कॉस्ट इफेक्टिव भी है।
की नामा
तो Okinawa effective player of the match Ibrahim Zadran मेरे लिए तो
मेरे लिए भी Ibrahim Zadran बहुत ही कमाल की पारी खेली, लेकिन उन्होंने
बिल्कुल हम्म बिल्कुल इसीलिए क्योंकि ये पहले का तूफान था अफगानिस्तान के लिए, क्योंकि दो सौ इक्यानवे तक पहुंचा तो सिर्फ Ibrahim Zadran तो थे ही थे, लेकिन साथ में गुरबाज आज जल्दी आउट हो गए, लेकिन जादरान ने एक सौ उनतीस बनाए, एक सौ तिरालीस गेंदों का सामना किया, आठ चौके इन्होंने लगाए, तीन छक्के भी लगाए और स्ट्राइक रेट भी नब्बे का है। तो ठीक है, एक अच्छी पारी कहेंगे हम इसको, ये नहीं कह सकते कि यार स्लो खेले।
जी हाँ, और आपकी स्क्रीन पर आप देख भी रहे हैं Okinawa effective player of the match एक गेंद, एक सौ उनतीस रनों की नाबाद पारी, आठ चौके, तीन छक्के, वर्ल्ड कप की हिस्ट्री में पहले खिलाड़ी बने अफगानिस्तान के लिए ओडीआई वर्ल्ड कप में सेंचुरी लगाने वाले।
जी
ये पारी Ibrahim Zadran अपनी जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे, लेकिन हार मिली, ये थोड़ा चुभने वाला है अफगानिस्तान के लिए।
बिल्कुल, और इस वक्त बहुत लोग तारीफ कर रहे हैं मैक्सवेल की भी, और लेकिन तारीफ Ibrahim Zadran की बनती है, क्योंकि Ibrahim Zadran की भी वो पारी थी जिसने पूरी तरीके से कहीं ना कहीं अफगानिस्तान फंस गया था बीच में, लेकिन इस पारी ने दो सौ इक्यानवे बनवा दिए थे।
<laughs>
गेंदबाजों के पास मौका था और मौका भी अच्छा था, क्योंकि आपने 49 फाइव कर दिए थे, जैसे अखिल जी ने कहा इक्यानवे पे सात कर दिए थे, वहां से तो तकरीबन तकरीबन चीजें अफगानिस्तान के साथ जाती हुई दिखाई दे रही थी इस वक्त।
और एक और एक और बड़ी अपडेट आ रही है कि जो वर्ल्ड कप का जो सेमीफाइनल मैच होगा वो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बीच खेला जाएगा, यानी कि टीम इंडिया कैसे सेमीफाइनल खेलेगी ये अभी सस्पेंस बना हुआ है, क्योंकि तीन तीन टीम दावेदार हैं, न्यूजीलैंड भी है, पाकिस्तान भी है, अफगानिस्तान भी है, खैर मैं चौथी टीम भी कहूंगा नीदरलैंड्स भी अभी एलिमिनेट नहीं हुई है, लेकिन जो दूसरा सेमीफाइनल है वो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बीच खेला जाएगा।
जी हम्म यानी कि हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल उनके बीच खेला जाएगा। और साथ ही साथ आपको बता दें कि इस मैच में कई सारी चीजें हुई हैं, कई सारे Highlights भी हुए हुए, कई सारे ऐसे मोमेंट भी आए जिसने बड़ा दिल खुश किया। तो एक नजर डालते हैं Okinawa colourful moment of the day पर आज के क्या क्या खास रहे हैं। ये भी एक खास सेगमेंट है अखिल, ये इसमें अखिल की बड़ी मेहनत होती है इस सेगमेंट में।
बहुत बढ़िया सेगमेंट
अखिल आप प्लीज बयां कीजिए कि आज की Highlights क्या क्या रही थी। हालांकि ये दो बड़ी हाईलाइट हमने आपको बताई, जादरान का वो नॉक और साथ ही साथ मैक्सवेल की ये विनिंग पारी, इसके अलावा कुछ और भी था खास अखिल?
अभी तो जब हमारी स्क्रीन पर चलेगा तब पता चलेगा।
जी चल गया, चल गया स्क्रीन पर। तो उसमें ये था खास कि एक तो वो जो जादरान की पारी थी वो सबसे खास थी।
आ, बिल्कुल जादरान की पारी बेहद स्पेशल थी, लेकिन अगर ये फोटो आप देखें, एक तरफ सचिन का हमशक्ल है, एक तरफ विराट की हमशक्ल, ये मेरे बड़े फेवरेट दोनों बंदे हैं क्योंकि ऑलमोस्ट हर मैच चीयर करने पहुंचते हैं।
जी हम्म हम्म हम्म
Ibrahim Zadran इनके हंड्रेड और अफगानिस्तान की एक ये काबुल से एक फोटो आई है, ये दो बंदे रेस्टोरेंट में मैच देख रहे हैं, अफगानिस्तान टीम को सपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म जी हम्म
यहाँ पे मायने नहीं रखता अफगानिस्तान जीता है अफगानिस्तान हारा है, मायने रखता है कि उस देश में इतने बुरे हालात चल रहे हैं, उसके बावजूद भी जो फैन का जो प्यार है क्रिकेट के लिए वो देखते ही बन रहा है।
हम्म
मतलब काबुल के रेस्टोरेंट में वो खाना खा रहे हैं और अपनी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं। मोनू, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है अफगानिस्तान के लिए।
बिल्कुल, और क्या हो सकती है। और ये देखिए कि अफगानिस्तान वही टीम है जो 2019 में एक मैच भी नहीं जीती थी, लेकिन इस बार उन्होंने मैच जीते हैं, उन्होंने कमबैक किया है और
इस टीम ने सिर्फ मैच जीते, इस टीम ने दिल भी जीते हैं
दिल भी जीते हैं। और देखिए अगर आज ये मैच जीत जाते तो कहीं ना कहीं इतिहास रच देते, क्योंकि पहली बार होता कि वो पांच मैच जीतकर कहीं ना कहीं टॉप फोर के आने की उम्मीदें होती है। और इस वक्त हमारे साथ कई लोग जुड़े हैं। निखिल कुमार जी कहते हैं हाय सर, हाय आपको भी। और राहुल राजपूत कहते हैं वाह क्या इनिंग है मैक्सवेल की यार। <laughs> देखिए हर कोई सेलिब्रेट करता है इस इनिंग को, क्योंकि है ये मैच विनिंग इनिंग यार, विदाउट अथॉरिटी के साथ। मतलब किसी भी आप देखोगे ना इस इनिंग को उठाकर इनका वैगन व्हील देख लो, हर तरफ शॉट खेले हैं अखिल, इनका इंप्रोवाइजिंग इतना शानदार रहा था।
हर तरफ।
विद द स्पिन बहुत अच्छे शॉट खेले हैं, स्पिन के अगेंस्ट इनके ज्यादा रन है, तकरीबन 80% रन उन्होंने स्पिन के अगेंस्ट बनाए हैं, लेकिन तेज गेंदबाज को बख्शा नहीं है, चाहे उसमें उमरजई हो या फिर नवीन उल हक हो, हर किसी को वो कभी ये वाला शॉट, कभी रैंप शॉट, कभी सीधे बल्ले से, बिल्कुल मतलब हाँ हम्म
सीधे बल्ले से तो खेला ही नहीं है वो बंदा, मतलब रैम्प शॉट, स्वीप शॉट, उल्टा पलटा दे घुमा के हर तरफ उस बंदे ने मारा है।
जी बिल्कुल, दे घुमा के बड़ा याद आया और ऐसा बल्ला घुमा कि अफगानिस्तान कहीं ना कहीं उस चक्कर में फंस गया आज मैक्सवेल के, क्योंकि मैक्सवेल नाम का ये तूफान ऐसी आंधी लेके आया है आज, याद रखेगा पूरा अफगानिस्तान पूरे सालों।
<laughs> जबरदस्त। पूरा अफगानिस्तान ये कभी नहीं भूलने वाला है, क्योंकि एक एक बड़ी जीत अफगानिस्तान के लिए होती है।
हम्म बिल्कुल। हम्म
और मैं खुद कह रहा हूँ ये वर्ल्ड कप का सबसे बड़ा उलटफेर होता, ना वर्ल्ड कप का बल्कि क्रिकेटिंग हिस्ट्री का।
हम्म
मेरे लिए तो ये बड़ा एक सरप्राइजिंग पैकेज होता अगर अफगानिस्तान ये मैच जीतता, लेकिन बहुत दुखी होंगे।
हम्म
बहुत हार्डवर्क किया, ऑलमोस्ट 300 रन बोर्ड पे भी लगा दिए, शतक भी आ गया, rashid khan की कैमियो पारी भी आ गई, गेंदबाजों ने वो सब कुछ करके दिया जो कर सकते थे, लेकिन टीम मैच हार गई।
हम्म हम्म
मोनू अगले सेगमेंट की ओर बढ़े हमारे।
टीम बिल्कुल, वो वो सेगमेंट तो मेरा तो बड़ा फेवरेट है, क्योंकि वो है जैसे प्रिंगल रखता अपना ख्याल, ऐसे ही इस खिलाड़ी ने अपनी टीम का ख्याल रखा है। तो एक नजर डालते हैं Pringle man of the match कौन है आज, एक बार ये देख लेते हैं। और Pringle man of the match आज के अखिल जी, मुझे तो rashid khan लगता है, क्योंकि वो कैमियो इनिंग बहुत इंपॉर्टेंट थी उस उस स्टेज पर।
जी बिल्कुल, होने तो वैसे मैक्सवेल चाहिए, लेकिन जिस तरीके की हमने चुना है rashid khan को, उसके पीछे वजह यह है कि उस खिलाड़ी ने अफगानिस्तान को मैच में बना के रखा।
हम्म।
एक नाजुक समय पर एक कैमियो पारी खेली, गेंदबाजी बड़ी अच्छी की, फील्डिंग बड़ी अच्छी की। मैक्सवेल की तारीफ तो होती रहेगी, मैक्सवेल के लिए तो आज पूरी शाम है, हमारे पास शब्द कम पड़ जाएंगे मैक्सवेल की तारीफ करते हुए। लेकिन Pringle of the match, player of the match जो होंगे, 18 गेंदे 35 रन नाबाद, 2 चौके 3 छक्के बनते हैं यार, rashid khan बनते हैं।
rashid khan जैसे आपने बताया अठारह गेंदों पैंतीस रन बनाए और साथ ही साथ दस ओवर में चौवालीस रन देकर दो विकेट भी चटकाए उन्होंने।
2 विकेट।
तो कहीं ना कहीं rashid khan का वो दिखा हमें आज अवतार, लेकिन ठीक है टीम हारी है, फिर भी हम बैक करेंगे rashid khan को, क्योंकि दो विकेट निकाले इस गेंदबाज ने, इन्होंने अपना पूरा काम किया है आज और बड़ी ऑनेस्टी के साथ किया। लेकिन रही बात मैक्सवेल की, मैक्सवेल की भी आपको दिखाते रहेंगे पूरी स्टोरीज, आपको यही मिलेगी News Nation Sports पर और कहीं नहीं, क्योंकि अलग एंगल से दिखाएंगे कि मैक्सवेल की इस पारी में और क्या क्या खास था। लेकिन फिलहाल बिल्कुल बहुत कुछ आपके लिए रहेगा।
अभी तो बहुत कुछ आने वाला है इस लाइव के बाद भी।
और प्रिंगल तो देखिए हमने मैं, rashid khan को सुना। एक चीज और अखिल, कि अब ऑस्ट्रेलिया को रोकना मुश्किल है नामुमकिन, क्या लगता है आपको? अब तो इतना आसान नहीं हो किसी टीम के लिए।
<laughs> ऑस्ट्रेलिया क्वालिफाई कर चुका है मोनू, अब इनका 11 तारीख को मैच होने वाला है, वो ड्रेस रिहर्सल मुकाबला होगा, तैयारियों को परखने का मौका होगा।
हम्म हम्म जी
बांग्लादेश के साथ ऑस्ट्रेलिया भिड़ेगा।
हम्म
ऑस्ट्रेलिया ने बहुत अच्छा किया है और जैसे कि आ, मैंने शुरू में भी कहा था, आ, जब ऑस्ट्रेलिया लगातार 2 मैच हारा, आपका कहना था, अंकिता का कहना था कि ये टीम नहीं जाएगी।
हम्म हम्म हम्म
मैंने कहा था ये टीम जाएगी, आप लिख के ले लीजिए, ये टीम सेमीफाइनल में जाएगी। और आज वो हुआ भी, क्योंकि ये टीम वर्ल्ड चैंपियन है और इस टीम के पास लेकिन अभी भी छोटी छोटी चीजें हैं जिन पे काम करने की जरूरत है।
बिल्कुल हम्म बिल्कुल
मिचेल मार्श की बल्लेबाजी एक हंड्रेड आया लेकिन पूरे टूर्नामेंट में कंसिस्टेंट नहीं दिखे। स्टीव स्मिथ नॉकआउट मैचेस में वो डेफिनेटली खेलेंगे, मुझे ऐसा लगता है, उनको उनकी फॉर्म पे काम करने की जरूरत है।
हम्म
और साथ ही मार्कस स्टोइनिस, ये इस टीम का वीक पॉइंट रहे हैं इस वर्ल्ड कप में। एक वीक पॉइंट मैक्सवेल थे, लेकिन आज की पारी से उन्होंने वो दूर कर दिया। वर्ल्ड कप में वो बंदा 6 विकेट ले चुका है, अपनी स्पिन से वो जो करता आ रहा है वो तो कर ही रहा है, वो ऑस्ट्रेलिया के लिए दिवाली का बोनस है।
हम्म
लेकिन आज जो उस तरह की बल्लेबाजी उन्होंने की वो ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत बड़ा तोहफा रहा है।
हम्म बिल्कुल तोहफा रहा, लेकिन हम दर्शकों को एक बार पॉइंट टेबल का हाल बता देते हैं जो अभी अभी आई है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया देखिए शानदार तरीके से जीता है, तीन विकेट से हराया अफगानिस्तान टीम को। इंडिया क्वालिफाई कर चुका है, आपको पता है कि आठ में से आठ मैच जीतकर इकलौती ऐसी टीम है जिन्होंने सारे मुकाबले जीते हैं। नंबर टू पर साउथ अफ्रीका की टीम है, आठ में से छह मैच जीतकर नंबर टू पर, नंबर तीन पर अब ऑस्ट्रेलिया आ गया जिसके सामने भी क्वालिफाई लिखा चुका लिखा जा चुका है, क्योंकि आठ में से छह मैच उन्होंने जीते हैं। उसके बाद नंबर फोर की पर फिलहाल न्यूजीलैंड खड़ा हुआ है, आठ में से चार मैच जीतकर, और पाकिस्तान भी आठ में से चार मैच जीतकर पांचवें स्थान पर है। छठे स्थान पर अब अफगानिस्तान खिसक गया है, क्योंकि अफगानिस्तान ने मैच हारा है और आठ में से चार मुकाबले उन्होंने जीते हैं।
यहाँ पे बस सीधा सिनेरियो सीधा है कि सिंपल है, न्यूजीलैंड का एक मैच बचता है, पाकिस्तान का एक मैच बचता है, अफगानिस्तान का भी एक मैच बचता है, और ये तीनों ही टीमें मोनू, इन तीनों टीमों के लिए जीत से बढ़कर कुछ नहीं है।
तो बिल्कुल जी
एक जीत इनको सेमीफाइनल में पहुंचा देगी। आपको बस अच्छा क्रिकेट खेलना है। आपको क्या लगता है मोनू, सबसे बड़ा कंपटीशन है, नीदरलैंड को साइड कर देते हैं जो कि बहुत कम चांसेस है उनके जाने के, लेकिन न्यूजीलैंड आ गया, पाकिस्तान आ गया, अफगानिस्तान आ गया, किसके भाग्य चमकेगी?
नहीं, इनफैक्ट मैं यही अपने जितने लोग इस वक्त हमारे साथ देख रहे हैं।